बाबा साहिब अम्बेटकर का मूल नाम भीमराव था। उनके पिताश्री रामजी वल्दमालो जी सकपाल महु में ही मेजर सूबेदार के पद पर एक सैनिक अधिकारी थे। अपनी सेवा के अंतिम वर्ष उन्होंने और उनकी धर्मपतनी भीमाबाई ने काली पल्टन स्थि में 14 अप्रेल के दिन जब रामजी सूबेदार अपनी ड्यूटी पर थे, बारा बजे यहीं भीमराव का जन्म हुआ। कबीर पंथी पिता और धर्मर्म प्रायन माता की गोद में बालक का आरंभिक काल अनुशासित रहा।